दुशार गांदी जी हमारे साथ मौझूद हैं, साथ मैं सिध्य आपके पास आते हुए चुंकि आपने कहा कि गांदी को बदलने के कोशिश की जारी है क्या इस तरह का बदलाव सिर्फ इसलिए किया गया कि गांदी हिंदू-मुस्लिम एक्ता के पक्षधर थे और ये बाते कटर हिंदू समर्दकों को रास नहीं आ रही थी या फिर जो बाते अभी सकलानी साथ के ओर से कही जारी है या इसके पक्ष में जो लोग बाते कह रहे हैं कि समयकाल परसितियों के हिसाब से बदलाव होता है और उसे बदलाव के तहट ये फैसला एक्सपर्ट कमिट्टी की राय के आधार पर किया गया है तो शार जी ये कटर हिंदू की बात नहीं है ये कटर हिंदुत्व वादियों की बात है इसमें बहुत फर्क है हमने ये समझना है कि हिंदू हमेशा सहिशलू रहा है और सबसे के साथ जुल मिलके रहने की संस्कृति उसकी रही है हिंदुत्व है जो अपने आपको एक्स्क्लूजव रखना चाहता है और इसलिए उनको ये बात के कोई हिंदू मुस्लिम या सारों को सबको साथ लेके चलने की बात की हिमायत करता हो और इसलिए उनको वो हमेशा खटका था और गांदी की हत्या करवाने के बाद 75 साल तक दुश्प्रचिरार का दोरा चलाया उनकी छबी बिगाड़ने के लिए अब जब उनकी सत्ता है तो वो बंदमानी कर सकते है नहीं आपकी बातों से ये लग रहा है कि सरकार एतिहासिक संदर्बों में बदलाव करके अपने फायदे के लिए उसका इस्तेमाल करना चाहती है क्या इस तरह क्या रूप लगाए जा रहे हैं आपकी उर से ASS के फायदे के लिए और उनको नुक्सान ना हो ये मनसूबे से ये काम किया जा रहा है क्यांकि जो असली इतिहास है उनके लिए नुक्सान कारक है और उसको वो लोग दबोचना चाहते हैं बदलना चाहते हैं छुपाना चाहते है ची क्हें साथ हमारे साथ बने रहे हैं बहुत सारी और भी सवालें जो आगे मैं आप से पूछूंगे वहां का अपना एक वह जो से लेबस देते हैं हरे राज्य और देश में वही चलता है तो इसलिए वहां पर जो भी लोग बैठते हैं जो जूरी बैठती है वो तैय करती है इससे कोई पॉलिटिकल इसको आर्थ न निकाला जाए लेकिन जहां तक तुशार जी की बात है मैं उ महत्मा गांधि का सम्मान हम लोग करते हैं कब करने किया हो कहा नहीं किया किस जगह सब्सक्राइब करना चाहती हैं वहां हमारे दिलों में राच करेंगे लेकिन कॉंग्रेस या विपक्ष के लोग जो आप आज देख रही हैं मुगलों को जिन्होंने महिमा मंदित किया है और जिन्होंने अपने इतिहास को चुपाने के लिए या अपनी बुराईयों को चुपाने के लिए उनको आगे लाकर खड़ा किया मैं उनसे प्रश्ट करन चाहिए थे जो मंदियों को आकर तोट डालें जो हिंदूओं को आकर माट डालें वही लोग इन्हें पसंद थे और उनको यह इतिहास में रखना चाहते हैं कि हमारे बच्चे उन्हीं को पढ़ें हमारे देश की संस्क्तिक धरोरों के बारे में ना जाने राम दर्वार के अगर इनको इतना ही विरोध करना है तो किसी अरब जैसे मुल्क में जाकर यह पढ़वा कर दिखवा दे राम दर्वार तो हम जान जाए अभैदूबे जी ठीक है अब मुगलों पर तो बहुत सारे सवाल आपने यहां पर खड़े कर दिये हैं लेकिन गांधी को लेकर अग अब कॉंग्रेस के ओपर आरूप लगती रहे हैं कि अपने हिसाब से इतिहास लिखवाती रही है पार्टी अब जो उन लोगों को अनुचित लग रहा है उसको वो हटा रहे हैं चितरा जी जो इतिहास रच नहीं सकते वो इतिहास में छेड़ छाड़ करके खुद को दर्ज कराने का दुस्साहस कर रहे हैं जो खुद काम करके नाम नहीं कमा सकते वो नाम बदलने की राजनीती इस देश में कर रहे हैं मैं तो शुरुदीन से कहता हूँ कि महात्मा गांधी का द्रश्ची कोण नहीं इन्हों ने सिर्फ प्रचार के लिए महात्मा गांधी का चश्मा उधार लिया है शर्मनाग बात है महात्मा गांधी को रदेयों से हटा नहीं सकते हैं मगर जो गोडसे के पाप कर्म पर परदा डालने का शडियंतर चल रहा है सवाल उसका है आप क्यों हटा देना चाहते हैं गोडसे के संदर्ब को मैं पूछना चाहता हूँ और ये सिर्फ गोडसे का प्रश्ण नहीं है ये सवाल इस बात का है कि पहले दिन से भारती जनता पार्टी की आज की मानसिक्ता और ये कह रहे शामा प्रसाद मुखर जी को आजादी के आंदोलन में दर्ज करोगे बताओगे इस बात को कि वो फजलूल हक के साथ जब भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चल रहा था तो पाकिस्तान का प्रस्ताव पढ़ने वाले के साथ सरकार चला रहे थे और सदन में ये प्रस्ताव पा क्या हो? ये दर्ज करना चाहते हो? क्या ये दर्ज करोगे जब शामा प्रसाद मुखर जी को सरदार पटेल पत्र लिखते है कि मेरी और पंडित नहरो की हत्या करना चाहते हैं जो देश muha और दिगविजेनात को तुम छुडाने की बात करते हो? क्या उस इतिहास की पुस् किया यह क्या क्या हटा देना चाहते हैं दस्वी के पाठिक्रम से कहते हैं कि लोकतंत्र और विविद्टा लोग प्री संगर्ष और आंदोलन लोकतंत्र की चुनोतियां यह तुमने चला लखा यह तो जब नैज सीरे से इतिहास निखा जाएगा भारत वर्ष का और आप सेठों बनाम लोकतंत्र की यह लड़ाई चल रही ती कैसे लोकतंत्र का दमन कर दिया है